हेलो एवरीवन, आज है 15 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सुजलॉन के बारे में। 54 रुपीज़ का शेयर है और आज ना ही तेज़ी है ना ही गिरावट है। पिछले एक महीने का ग्राफ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तेज़ी एक झटके में आई थी, 48 से 55 रुपीज़ पे गया, फिर थोड़ा सा करेक्शन दिखा, फिर वापस से तेज़ी आ गई, फिर वापस 55 पे गया। उसके बाद अगर आप देख रहे हो ना तो पिछले एक हफ्ते से नाम मात्र की गिरावट तो है। यहाँ पर एक रुपये गिरा है। अगर आप देख लो 55.50 रुपीज़ से अगर आप इसको देखोगे तो एक रुपये की गिरावट यहाँ पर हमें पिछले 10 दिनों में देखने को मिली है। लेकिन बहुत ही मिनिमम तरीके से गिर रहा है, बहुत ही मिनिमम, 3 पैसा, 5 पैसा, 10 पैसा डेली वैसे यहाँ पर यह गिरता हुआ नजर आ रहा है। बात करेंगे वीडियो में कि एक ब्रोकरेज हाउस ने काफ़ी अच्छी कमेंट्री यहाँ पर करी है, उसके अलावा कहाँ पर सपोर्ट है, कहाँ रजिस्टेंस है, उसको लेकर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो 54 रुपीज़ का शेयर तकरीबन 10% की तेज़ी है एक महीने में। एक साल की बात करोगे तो भैया अच्छी रफ्तार है, 200% का ग्रोथ है। इससे पहले भी अगर आप देखो तो बड़ी रफ्तार आई थी यहाँ पर, फिर कंसोलिडेट किया, फिर बड़ी रफ्तार आई थी, फिर गिरावट के साथ कंसोलिडेट करा था। ये 35 रुपये पर गया था और तब मैंने वीडियो बनाकर कहा भी था कि 40 रुपये के नीचे अगर मिलता है सुजलॉन अच्छी बात है, मौके बनेंगे खरीदारी के, और वो लंबे समय तक रहा भी था, कई बार मौके बने भी थे। उसके बाद जैसे ही 50 रुपये का लेवल तोड़ा इसने, 55 रुपये का लेवल फ़ौरन इसने दिखा दिया और अब थोड़ा बहुत कंसोलिडेट इस लेवल के आसपास कर रहा है। कहीं ना कहीं जो 50 रुपये का पहले रेजिस्टेंस हुआ करता था, अब वो सपोर्ट के तौर पर यहाँ पर काम करना चाहिए। अब वो लेवल इंपॉर्टेंट है, 50 रुपये का लेवल यहाँ पर सपोर्ट के तौर पर काम कर रहा है, इनिशियल सपोर्ट के तौर पर। देखना है कि वो इंटैक्ट रह पाता है कि नहीं। और कंपनी देखो एक टाइम पे ना पेनी स्टॉक हुआ करती थी, कोविड के टाइम पर 2-3 रुपए का ये शेयर हुआ करता था। और तब मैंने स्विंग ट्रेड की बात में यहाँ पर करता था, मैं कहता था कि लॉन्ग टर्म का ये खे-, ये खिलाड़ी है ही नहीं, क्योंकि इससे पहले भी 2 बार इन्होंने अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करने की कोशिश करी थी, लेकिन कुछ खास हुआ नहीं था। लेकिन जैसे ही तीसरी बार इन्होंने अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करा, पैसा रेज करा, कई सारे ऑर्डर मिल रहे थे और तब ये 14-15 के आसपास चला गया था। और तब मैंने कहा था कि यहाँ पर अब लॉन्ग टर्म का दाव खेलना चाहिए, शॉर्ट टर्म का नहीं। लॉन्ग टर्म के लिहाज से है तो बने रहो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अभी भी मेरा वही रवैया है कि लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे ये कंपनी ख़राब नहीं लगती है। शॉर्ट टर्म में अभी भी थोड़े बहुत अप्स एंड डाउन्स आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। जहाँ तक वॉल्यूम्स की बात करें, बाजार जस्ट अभी खुला है और 80 लाख के आसपास के शेयर्स यहाँ पर ट्रेड ऑलरेडी हो चुके हैं। जो इसका मार्केट कैप है वो तकरीबन 74,000 करोड़ पहुँच चुका है, काफ़ी बड़ा माम-, इसका मार्केट कैप अब जा चुका है। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी में according to money control user, तो 100% लोग कह रहे खरीदारी करो।
बेचने की बात कोई भी नहीं कर रहा है। और कहीं ना कहीं जो रेजिस्टेंस वाला लेवल है वो पचपन रुपये का है यहाँ पर, अगर उसको तोड़ेगा तो साठ रुपये के इमीडिएट लेवल आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर नहीं तोड़ पाता है तो वापस पचास रुपये का जो सपोर्ट वाला लेवल है देखते हैं कि वहाँ पर टिक पाता है कि नहीं। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी के डिविडेंड को लेकर, तो हालांकि ये पे नहीं कर रहा है, लेकिन जब रिसेंट इंटरव्यूज़ में इनसे पूछा गया था कि भैया डिविडेंड पे करने के बारे में आपका क्या ख्याल है, तो कंपनी के मैनेजमेंट की तरफ से ये जवाब भी आया था कि लोगों को डिविडेंड अच्छा लगता है और हम इस बात को जानते हैं, हम धीरे धीरे वो भी पे आउट करना शुरू करेंगे। ये उनकी तरफ से स्टेटमेंट आया था, लेकिन अभी वो एक्सपांशन की तरफ फोकस कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे डिविडेंड की तरफ भी वो जाना शुरू करेंगे क्योंकि अच्छा खासा मुनाफा तो कमा रहे हैं ये। और जहाँ तक बात करें इनके रेवेन्यू को लेकर तो तेज़ी है और सबसे अच्छी रफ्तार मैं कहूँगा प्रॉफिट्स में। हालांकि 2024 में प्रॉफिट थोड़ा सा कम देखने को मिला, लेकिन एक्चुअली में अगर आप देखो तो 2023 में जो इतना बड़ा प्रॉफिट दिख रहा था वो एक क्वार्टर में वन टाइम प्रॉफिट आया था, लेकिन अब धीरे धीरे इनका प्रॉफिट स्टेबल हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, जो कि अच्छी बात है। और जहाँ तक रिसेंट कमेंट्री की बात करी जाए तो देखिए सुजलॉन आज से 2008 में देखो तो भैया इसने आ, मतलब ये स्प्लिट भी हुआ था, ठीक है, और सुजलॉन ने अब तक चार बार डिविडेंड की भी बात करी हुई है, देखते हैं कि दे भी पाता है कि नहीं। लेकिन ब्रोकरेज हाउसेस एक चॉइस ब्रोकिंग, उनका यहाँ पर बाई कॉल है और उनका ये कहना है कि फिफ्टी टू रुपीज़ के आसपास खरीदारी के मौके बन रहे हैं फोर्टी नाइन रुपीज़ के स्टॉप लॉस के साथ, और उनको लगता है कि आने वाले टाइम में ये शेयर सिक्सटी थ्री से सिक्सटी फाइव रुपीज़ तक जाने का दमखम रखता है। ये चॉइस ब्रोकिंग का कहना है, मेरा नहीं, ठीक है, ये मेरा नहीं कहना है, ये उनका कहना है। और जहाँ तक बात करिए तो हाँ, पिछले कुछ टाइम में खरीदारी हुई है, एफ I की तरफ से बड़ी खरीदारी हुई है, आगे बात करेंगे उसके बारे में। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें तो देखो यार महंगा तो है ये, एक सौ बारह का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी फिफ्टी फोर का है, महंगा है ये, लेकिन मार्केट इस चीज़ को जानता है, फैक्टरिंग कर रहा है कि अब तक कंपनी डेट से जूझ रही थी तो बहुत सारा पैसा इनका डेट को चुकाने में जा रहा था तो प्रॉफिटेबल हो नहीं पा रहे थे, लेकिन अब ये ऑलमोस्ट डेट फ्री हो चुकी है। इसका साफ साफ मतलब यही बनता है कि आने वाले क्वार्टर में जो पैसा बचेगा, जो अब तक लोन में जा रहा था वो नहीं जाएगा, तो वो प्रॉफिट में दिखेगा, जिसके चलते तेज़ी है यहाँ पर। और रेवेन्यू भी बढ़ते आपको नज़र आ सकते हैं कि पिछले कुछ क्वार्टर में इनको बड़े प्रोजेक्ट मिलते भी नज़र आए हैं बड़ी बड़ी कंपनियों से, तो ये एक अच्छी बात है इनके लिए। और यही वजह है कि हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट खरीदारी की बात कर रहे हैं तब जब इसका पी रेशियो एक सौ बारह का है। और जहाँ तक फिनेंशियल्स भी देखोगे तो आपको साफ पता चलेगा कि रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेज़ी आई है। दो हज़ार दो सौ करोड़ का रेवेन्यू रहा था, जबकि इससे पहले के क्वार्टर में तेरह सौ पंद्रह सौ करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे। हालांकि ये रेवेन्यू भी कम है क्योंकि जो ब्रोकरेज हाउस की रिपोर्ट्स थी वो सजेस्ट कर रही थी कि तकरीबन दो हज़ार पाँच सौ करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कंपनी कमाएगी, जो कि नहीं कमाया इसने। तो ये नेगेटिव था और यही वजह थी कि जब रिजल्ट्स आए तो भले ही आपको पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में अच्छे लगेंगे, लेकिन जो वैल्यूएशन है, जो एक्सपेक्टेशन है, उस हिसाब से ये नहीं आए थे अच्छे, तो तेज़ी नहीं आई थी उस टाइम पर। इवन प्रॉफिट ढाई सौ करोड़ के आसपास करा, जबकि ब्रोकरेजेस एक्सपेक्ट कर रहे थे तीन सौ से साढ़े तीन सौ करोड़ का प्रॉफिट, जो कि अगेन वो नहीं आया।
और उम्मीद करते हैं कि आने वाले क्वार्टर के नंबर और अच्छे होंगे। यहाँ पर जैसे रिजल्ट्स आएंगे बात करेंगे उसके बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए प्रमोटर की होल्डिंग वैसे भी कम है, 13.29% की होल्डिंग है। देखते हैं कि जून क्वार्टर में जब अपडेट आएगा तो प्रमोटर खरीदारी करते हैं कि नहीं, या फिर इंस्टीट्यूशन का क्या यहाँ पर कॉल नजर आता है। जनरली जून क्वार्टर में म्यूचुअल फंड्स ने बड़ी खरीदारी करी हुई है, क्योंकि मार्च सॉरी मई महीने में तो म्यूचुअल फंड ने खरीदारी करी हुई थी, इवन जून महीने में भी करी हुई है। तो पूरे क्वार्टर का जब अपडेट आएगा शेयर होल्डिंग पैटर्न, तब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि म्यूचुअल फंड्स ने कितना खरीदारी करा हुआ है और उसमें भी बिकवाली किसने करी थी वो देखना इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर रिटेल वाले हैं या फिर अदर पार्टीज या फिर एफ आई, क्योंकि एफ आई पिछले कुछ टाइम से लगातार खरीद रहे हैं, अपनी होल्डिंग डबल कर चुके हैं दो ही क्वार्टर में, ऑलमोस्ट डबल कर चुके हैं एफ आई वाले। तो देखना ये भी इंटरेस्टिंग होगा कि एफ आई की शेयर होल्डिंग कितनी हो जाती है, कम होती है, ज़्यादा होती है आने वाले क्वार्टर में। इवन डोमेस्टिक वालों की कितनी थी वो भी देखना इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर रिटेल और अदर की मिलाकर 60.85% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 25.93% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं और जो अदर पार्टीज़ है वो 34.91% का स्टेक उनके पास है। देखिए ओवरऑल अगर मैं सुजलॉन के बारे में देखूँ तो अगेन मैं कहूँगा कि लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे कंपनी ख़राब नहीं लगती है। क्यों? क्योंकि पहले देखो कंपनी में बहुत सारी दिक्कतें थी, वो सारी दिक्कतों से बाहर आ चुके हैं। और दूसरी बात यह भी है कि जितनी भी पावर कंपनीज़ है वो लगातार अपनी कैपेसिटीज़ को बढ़ाने वाले हैं आने वाले टाइम में, क्योंकि पावर डिमांड बढ़ने ही वाली है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के चलते। और कहीं ना कहीं पावर कंपनीज अपनी डिमांड सोलार में तो बढ़ा ही रहे, लेकिन साथ ही साथ विंड की तरफ भी जाने वाले हैं, तो उसका फ़ायदा इस कंपनी को मिलेगा। और दूसरी दो बड़ी अपडेट्स जो पिछले कुछ महीनों में आई थी, सबसे पहली अपडेट तो यही थी कि जो इनका सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर था, हालांकि आइनॉक्स विंड तो है, लेकिन उसके अलावा एक और बड़ा कॉम्पिटिटर इनका जो था सीमेंस, वो इंडिया से एग्जिट कर चुका है। तो सीधा उसका सीधा मतलब यह है कि वो जो प्रोजेक्ट्स वगैरह होंगे जो फ्यूचर में जो मतलब उनको मिल रहे थे, उनको मिलने वाले थे, अब वो धीरे धीरे डाइवर्ट हो गए सुजलॉन और आइनॉक्स विंड की तरफ, जो कि अच्छी बात होगी उनके लिए। और दूसरी बात यह है मर्जर, बहुत जल्दी मर्जर होने वाला है। सुजलॉन की ही एक सब्सिडरी कंपनी जो है, जो मेंटेनेंस वगैरह का काम करती है, उसको इसके साथ मर्ज कर दिया जाएगा। तो भैया उसके भी बैलेंस शीट यहाँ पर दिखना शुरू हो जाएंगे, जो कि अच्छी बात होगी। तो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि चीज़ें कहाँ पर होती है, क्या होती है। ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा कि लॉन्ग टर्म का गेम यहाँ पर खेलना चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अभी कि अभी जाके बहुत सारी क्वांटिटी खरीदारी करके बैठ जाओ, क्योंकि अगर आप इसका ग्राफ देखते हो तो लगातार धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रहा है। तो आपका जो अप्रोच है वो बाय ऑन डिप्स का होना चाहिए, ना कि किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स के खरीदारी करने का। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं पचपन रुपये का लेवल रेजिस्टेंस के तौर पर काम कर रहा है और पचास रुपये के लेवल इनिशियल सपोर्ट के तौर पर काम यहाँ पर करता हुआ नजर आ सकता है। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Suzlon Energy के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.